Dear students, welcome back. UKPSC JE के एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है। ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। अराउंड ढाई महीने का आपके पास टाइम है। सिलेबस है वो काफ़ी वास्ट है, हिंदी, इंग्लिश, जीके सब कुछ आ रहा है। तो जो भी टाइम बचा है उसको बहुत इफेक्टिवली यूज़ करने की ज़रूरत है। आपको नॉन टेक भी पढ़ना है तो टेक का जो कंटेंट है उसको लिमिटेड रखने की ज़रूरत है। अभी यूकेपीएससी एई का एग्ज़ाम हुआ है कुछ दिन पहले, उसके भी मैंने स्ट्रेटेजी वीडियो बनाई थी और फर्स्ट टाइम मैंने चैनल पे अपने कोई स्ट्रेटेजी वीडियो अपलोड करी थी और काफ़ी इफेक्टिव रही वो स्ट्रेटेजी। इरिगेशन के अराउंड 90 परसेंट क्वेश्चन ऐसे थे जो कि जो मैंने या तो कंटेंट बताया था उसमें थे या फिर मैंने अपने चैनल पे जो पर्टिकुलर उस एग्जाम के लिए कंटेंट कवर करवाया उसमें से थे। इस वाले वीडियो में मैंने ओनली पेपर फर्स्ट को कवर किए हैं। अभी सिलेबस नहीं आया है, नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही मैंने ये स्ट्रेटेजी बनाई है। सबसे पहले हम देखेंगे कि प्रीवियस जो एग्ज़ाम हुआ है, थर्टीन में जो नोटिफिकेशन आया था और ट्वेंटी वन में जो नोटिफिकेशन आया था, जिसका एग्ज़ाम ट्वेंटी टू में हुआ था और कैंसिल हो गया था, उन दोनों एग्ज़ाम्स में डिफरेंट सब्जेक्ट्स का क्या वेटेज रहा है। तो सोम और थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर्स हैं, सिलेबस में एक ही सेक्शन में दिए गए हैं। इनके थर्टीन में बाईस क्वेश्चंस थे, टोटल वन एटी क्वेश्चन होते हैं इसमें, तो वन एटी में से बाईस क्वेश्चंस आए थे थर्टीन के पेपर में। ट्वेंटी वन के पेपर में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस थे। परसेंटेज वेटेज देखें तो फोर्टीन परसेंट रहा है ट्वेंटी टू वाले में। Design of reinforced concrete structures है, इसके पच्चीस क्वेश्चन आए थे थर्टीन में और ट्वेंटी वन में और भी ज़्यादा रहा है वेटेज, थर्टी क्वेश्चंस पूछे हैं। वेटेज अराउंड फिफ्टीन परसेंट के आसपास रहा है on average. Steel and machinery structures हैं, मशीनरी स्ट्रक्चर्स हैं, इनके थर्टीन में ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस थे, ट्वेंटी वन में ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं। तो थोड़ा बहुत वेरिएशंस है, बट ऐसा नहीं है कि कोई मेजर सब्जेक्ट है जिसके क्वेश्चन बहुत ही सिग्निफिकेंटली कम हो गए हैं या फिर कोई सब्जेक्ट है जिसको स्किप ही कर दिया है, ऐसा नहीं हो रहा है। तो ये अच्छी बात है यूकेपीएससी की। Building estimate and construction management, इसको जो हम बोलते हैं पर्ट सीपीएम, और ये वाला जो एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग होता है, इसके थर्टीन में कम थे क्वेश्चंस, थोड़े से बड़े हैं ट्वेंटी वन वाले में, बट फिर भी कुल मिला के वेटेज कम ही रहा है। Soil mechanics and foundation engineering के थर्टीन में काफ़ी ज़्यादा वेटेज था, ट्वेंटी वन परसेंट था। टोटल क्वेश्चंस जो ट्वेंटी टू वाले पेपर में आए वो ट्वेंटी वन ही थे, तो परसेंटेज है वो बारह परसेंट ही रहा है। सर्वेइंग है, इसका भी ठीक वेटेज रहा है, हालांकि कम हुआ है ट्वेंटी ट्वेंटी टू वाले में, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन ही आए, जबकि थर्टीन में इसके थर्टी एट क्वेश्चन आए थे।
बिल्डिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन का थर्टीन में काफ़ी कम वेटेज था, जबकि ट्वेंटी टू वाला जो एग्ज़ाम हुआ है ये ट्वेंटी वन में इसका नोटिफिकेशन आया था, इसलिए मैंने यहाँ पर ट्वेंटी वन लिखा है। उसमें twenty one plus five questions थे, तो बिल्डिंग मटेरियल के ट्वेंटी वन थे, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के फाइव थे। बिल्डिंग मटेरियल में इन्होंने कंक्रीट से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे, अराउंड आठ से दस क्वेश्चंस तो कंक्रीट से ही थे, उसकी प्रॉपर्टीज़ पे, सीमेंट पे, एग्रीगेट्स पे। वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन है, जिसको हम एनवायरनमेंट इंजीनियरिंग भी बोलते हैं, इसके सिक्सटीन क्वेश्चंस थे थर्टीन में और ट्वेंटी वन में ट्वेंटी वन क्वेश्चंस थे। कंपेरेटिवली वेटेज थोड़ा कम रहा है एनवायरनमेंट का। बाकी बिल्डिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन को छोड़ दें तो बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक चेंजेस नहीं है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस में थोड़ा बहुत चेंजेस हुआ है। अब ये ट्रेंड कितना आगे फॉलो होगा ये जानने में हमारा यूकेपीएससी ए का जो एग्ज़ाम हुआ है ट्वेंटी थ्री में, वो भी हेल्प करेगा, तो उसका भी मैंने एक स्लाइड ऐड की है। यूकेपीएससी ए के एग्ज़ाम में प्रीवियस ईयर्स में ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे, इस बार इतने thirty eight number of questions आए हैं। स्टील का देखा जाए तो थोड़ा सा चेंज हुआ है, कम हुए नंबर ऑफ क्वेश्चंस। आरसीसी का देखा जाए तो थर्टीन और ट्वेंटी वन में थे, उसी के आसपास इस बार नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहे हैं। फ्लूइड मैकेनिक्स और हाइड्रोलिक इंजीनियरिंग है, दोनों का मिला के यहाँ पर भी थर्टी नाइन क्वेश्चंस हैं और यहाँ पर भी थर्टी नाइन है। इस बार फोर्टी टू है, थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। इन दोनों के डिजाइन ऑफ कैनाल्स और डैम के मिला के यहाँ ट्वेंटी क्वेश्चंस के आसपास बन रहे थे। प्रीवियस पेपर के ट्रेंड के अकॉर्डिंग इस बार सिक्सटीन आए हैं। जियोटेक का भी सेम रहा है। तो हम मान सकते हैं कि ट्वेंटी थ्री में जो जेई का एग्ज़ाम होगा उसमें भी बहुत कोई ड्रास्टिक चेंज नहीं आएगा। सारे सब्जेक्ट्स को हमें इक्वली इंपॉर्टेंस देनी है। जैसा कि मैंने एक एग्ज़ाम में भी गाइड किया था, जैसा कि आपने सोर्सेज की जो पीडीएफ मैंने शेयर की है उसमें भी देखा होगा कि मेजर जो वेटेज रहता है वो Gupta and Gupta and R Agor का है। तो ये दोनों बुक्स आपने करनी है, किस प्रायोरिटी में करनी है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने कितने हैं इन बुक्स में, कौन सा सब्जेक्ट पहले करना है, कौन सा बाद में करना है, ये सब अब हम डिस्कस करते हैं। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है जिसके 20-22 के आसपास क्वेश्चंस आते हैं। इसमें टॉस भी इंक्लूडेड है, बट जो क्वेश्चंस हैं मोस्टली सोम वाले पोर्शन के ही हैं। जो टॉस वाला पोर्शन है उसके टफ वाले क्वेश्चंस नहीं हैं और होने भी नहीं चाहिए क्योंकि जेई का एग्जाम हो रहा है। तो गुप्ता एंड गुप्ता में 376 क्वेश्चन है सोम के, आर अगोर में 284 है। Design of reinforced concrete structures है, इसमें 354 क्वेश्चंस गुप्ता एंड गुप्ता में है, आर अगोर में 375 क्वेश्चंस है। स्टील एंड मशीनरी स्ट्रक्चर्स है, इसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो दोनों में ही कम है।
वेटेज इसका भी 20-25 क्वेश्चंस के आसपास रहता है। नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस है वो कम है। तो ऐसे सब्जेक्ट्स पे आपको बहुत अच्छे से कमांड बनानी है कि 500 क्वेश्चन करने से आपका बहुत अच्छा हो जाएगा सब्जेक्ट और इसका वेटेज भी ठीक है। बिल्डिंग एस्टिमेट एंड कॉस्टिंग और कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट है। इनका देखें तो गुप्ता एंड गुप्ता में एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग का चैप्टर है नहीं। पर सीपीएम के 163 क्वेश्चन हैं। आर अगोर में भी 98 क्वेश्चन एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग के हैं और 126 पर सीपीएम के हैं। एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग मैंने करवाया हुआ है सोल, बट पर सीपीएम अभी नहीं करवाया है। कोशिश करूँगी कि आपके एग्जाम से पहले ये हो जाए। सोइल मैकेनिक्स एंड फाउंडेशन है, इसके number of questions Gupta and Gupta में काफ़ी ज़्यादा हैं, आर गौर से भी ज़्यादा हैं। सर्वेइंग है, इसके गुप्ता एंड गुप्ता में तो 313 क्वेश्चन ही हैं, आर गौर में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हैं। यहाँ पे आप देखोगे तो 20-30 परसेंट तो ऐसे क्वेश्चन हैं जो दोनों बुक्स में सेम हैं। तो आप ये भी कर सकते हो कि एक बुक करके दूसरी पे जा रहे हो तो आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी साथ के साथ। बिल्डिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन है, ये गुप्ता एंड गुप्ता से आप कर सकते हो, काफ़ी इजी रहेगा, इसमें दोनों कवर हो रहे हैं 269 क्वेश्चंस में। आर अगोर में थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ेगा, कंस्ट्रक्शन वाला चैप्टर मैंने करवाया नहीं है और मटेरियल के भी सिग्निफिकेंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पर हैं। वाटर सप्लाई का गुप्ता एंड गुप्ता में 332 क्वेश्चंस है जो आप इजीली कर सकते हो, बट आर अगोर में ये 463 नंबर ऑफ क्वेश्चंस तो हैं, बट इसमें वाटर सप्लाई के क्वेश्चंस नहीं हैं। स्टार्टिंग के कोई एक दो क्वेश्चंस होंगे, उसके बाद सारा का सारा वेस्ट वाटर वाला पोर्शन है। अब किस प्रायोरिटी में आपने करने हैं चीज़ें, सबसे पहले तो आप इनसे स्टार्ट कर सकते हो, सोइल या सर्वेइंग जो भी ठीक लगे। अगर सोइल से पहले स्टार्ट कर रहे हो आप आरगोर से भी कर सकते हो क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम है और बहुत अच्छे मैंने इनके सॉल्यूशंस भी दिए हुए हैं। उसके बाद आप गुप्ता एंड गुप्ता कर सकते हो। सर्वेइंग है, इसमें आपको पहले ये कर लेना ठीक रहेगा, बाद में अगर डिपेंडिंग ऑन टाइम अवेलेबिलिटी आप ये वाला कर सकते हो, आपकी बहुत अच्छी कमांड हो जाएगी सर्वेइंग के अगर आप ये कर लेते हो। बट आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं है तो फिर इसके स्टार्टिंग वाले इजी वाले क्वेश्चंस कर सकते हो। तो सेकंड पे सर्वेइंग हो गया। थर्ड नंबर पे आप आरसीसी और स्टील को रखो, स्टील पहले कर ले तो ज़्यादा इजी रहेगा, और फोर्थ पे जैसे आरसीसी हो गया। तो मेजर सब्जेक्ट्स इसमें आपके इतने में कवर हो रहे हैं। उसके बाद फिर आप अगर सोम करोगे, सोम में अगर आपको बिल्कुल जीरो से चीज़ें सीखनी है तो आप ये कर सकते हो। मैंने बहुत बेसिक सी चीज़ें समझाई हुई हैं, कैसे सपोर्ट्स के रिएक्शंस निकालते हैं, यहाँ तक समझाया हुआ है। आपको ठीक ठाक आता है तो कंसेप्ट क्लियर है तो इतना करना भी सफिशिएंट रह जाएगा। गुप्ता एंड गुप्ता का अगर आप करते हो तो भी चल जाएगा। बाकी बेस्ट ये है कि आप दोनों बुक्स कवर कर लो।
उसके बाद आपको ये करना ज़्यादा इजी रहेगा, building estimate and construction six number पे आप ये सब्जेक्ट कर लीजिए, नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं बहुत कम है, दोनों कर सकते हो इजीली। इसमें जो एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग वाले 98 क्वेश्चंस हैं, इसमें से हर एक एग्जाम को आपको क्वेश्चन मिलेगा। जो भी जेई लेवल की एग्जाम हो रही है जिसमें एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग के क्वेश्चंस आ रहे हैं, इन 98 क्वेश्चंस में से एक दो क्वेश्चंस तो कम से कम मिलेगा आपको। अभी उड़ीसा में जेई का एग्जाम हुआ, पाँच छः क्वेश्चंस इन 98 क्वेश्चंस में से पूछे हुए थे। वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन भी इम्पोर्टेंट है, इसमें थोड़ा कम रहा है वेटेज, लेकिन आपको ऐसे लाइटली नहीं लेना इस सब्जेक्ट को। सेवन्थ पे आप ये कर सकते हो, एट्थ पे एट्थ पे अपना बिल्डिंग मटेरियल कंस्ट्रक्शन कर सकते हो। अगर टाइम कम है आपके पास, वैसे तो मैंने काफ़ी पहले से बोला हुआ है स्टूडेंट्स को कि गुप्ता एंड गुप्ता करो, और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स एई का एग्जाम हुआ उससे पहले से प्रिपेयर भी कर रहे हैं। तो ऐसे स्टूडेंट्स तो दोनों बुक कम्प्लीटली करो, इसके अलावा क्या करना है वो भी मैं बताऊंगी, बट ये दोनों बुक तो पूरी की पूरी आपको बहुत अच्छे से होनी चाहिए। और करने का मतलब ये नहीं है कि एक बार आपने सारे क्वेश्चन सोल्व कर लिए और हो गया। रिवीजन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की क्या प्रॉब्लम रहती है कि एग्जाम में सिली मिस्टेक हो रही है, फॉर्मूले में कुछ कन्फ्यूजन हो गया, या ऐसा हो रहा है कि सारे क्वेश्चंस देखे देखे तो हो लग रहे हैं कि हाँ पढ़े हुए तो हैं बट हो नहीं रहे। तो ये सबके साथ होगा जब तक आप रिवीजन ठीक ठाक नंबर ऑफ टाइम्स नहीं करोगे। एटलीस्ट थ्री टाइम्स आपका जो भी कंटेंट है आपका रिवाइज होना चाहिए। फर्स्ट टाइम में जब जो भी बुक आप कर रहे हो उसमें प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस को मार्क करो। सेकेंड राउंड में सिर्फ उन्हीं प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस को सोल्व करो और नई प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस जो सेकेंड राउंड में आपसे जो क्वेश्चंस नहीं हो रहे उनको मार्क करो थर्ड राउंड के लिए। इससे क्या होगा कि जो क्वेश्चंस आपको अच्छे से आ रहे हैं उनमें बार बार टाइम वेस्ट नहीं होगा आपका। और ये 269 क्वेश्चंस जो बिल्डिंग मटेरियल और कंस्ट्रक्शन के हैं, ये भी आप किसी भी एग्जाम में जा रहे हो आपको एटलीस्ट ये अच्छे से होना चाहिए, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम है और दो सब्जेक्ट आपके यहाँ पे कवर हो रहे हैं। इसके अलावा और कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक तो आरगोर का एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग हो गया, अच्छे से करना है। इसके बाद स्टील और आरसीसी के जो क्वेश्चंस हैं उनमें अराउंड 50% क्वेश्चंस तो आपको ऐसे मिलेंगे जो कोडल प्रोविजन है। स्टील से भी ज़्यादा आरसीसी में होते हैं, स्पेसिंग, डायब रेनफोर्सिंग बार का, percentage of area of steel. तो इन दोनों का मैं एक एक वीडियो डालूंगी जिसमें मैं पूरा कवर करूंगी जो बहुत ही फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं वो वाले टॉपिक्स IS code के। तो ये इसमें जो भी दिया है वो सारा का सारा आपको याद होना चाहिए। पीवाईक्यूज आपको करने हैं ए और जे दोनों के। हर एक एग्जाम में होता है कि पीवाईक्यूज जिस एग्जाम में आप अपेयर हो रहे हो उसके बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यूकेपीएससी में तो और भी ज़्यादा है ये ट्रेंड, ए में भी अभी हुआ है कि पीवाईक्यूज रिपीट हुए हैं। तो ऐसा नहीं है कि ए है तो ये ए लेवल के क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़े बहुत ऐसे के टफ वाले क्वेश्चंस को छोड़ दो, इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन आपके सिलेबस में नहीं है तो आप हाईवे और रेलवे के क्वेश्चंस को छोड़ दो। उसके अलावा जो भी क्वेश्चंस बचते हैं वो सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। चाहे तो आप इनको मॉक टेस्ट के जैसे अटेम्प्ट कर सकते हो जब थोड़ा आपका सिलेबस कवर हो जाए, या फिर एज ए प्रैक्टिस आप इनको कर सकते हो, बट सारे के सारे क्वेश्चंस आपको होना चाहिए। अरे अगर आर अगोर, गुप्ता एंड गुप्ता और यूकेपीएससी के पी वाई क्यूज कर लिए, अराउंड सिक्सटी परसेंट क्वेश्चंस आपको एग्जाम में ऐसे मिलेंगे जो आपके देखे हुए हैं, एग्जैक्टली सेम या फिर थोड़ा बहुत वैल्यूज में चेंज है। और ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलते हैं जो आपने पहले किए हुए हैं, तो आपका जो एक्यूरेसी है वो अराउंड नाइन्टी परसेंट तक हो जाती है। आपका जो परसेंटेज ऑफ अटेम्प्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, स्पीड बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर आपको और प्रैक्टिस करनी है तो आप अदर स्टेट में जो जेई के एग्जाम के क्वेश्चन पेपर्स हैं वो कर सकते हो। ये करना ऐसे ज़रूरी नहीं है कि आपको हुई अभी गुप्ता एंड गुप्ता भी नहीं है और आप प्रेशर ले रहे हो कि मुझे दूसरे स्टेट के जेई के एग्जाम के पेपर भी करने हैं। ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने कर लिया है पहले से काफ़ी कुछ कवर और टाइम बच रहा है। तो मैं चाहती हूँ कि आप सही क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, ऐसा नहीं है कि आप गेट किया ई एस के क्वेश्चंस न्यूमेरिकल करने लग जाओ। तो ऑफलाइन वाले जो जेई लेवल के पेपर हैं वो प्रैक्टिस करो आप। ये जो दो पेपर मैंने एनालिसिस किए हैं, थर्टीन वाला है, इसमें तो अराउंड 120 ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि गुप्ता एंड गुप्ता और आर अगोर से आपको एग्जैक्टली सेम मिल जाएंगे। ट्वेंटी ट्वेंटी टू वाला जो पेपर है उसमें अभी मुझे थोड़ा और उसका स्टडी करने की ज़रूरत है। उसमें भी फिफ्टी परसेंट के आसपास क्वेश्चंस हैं, बट कुछ क्वेश्चंस कंसेप्चुअल हैं, तो वो कंसेप्ट क्या गुप्ता एंड गुप्ता में कवर हो रहे हैं या फिर उनके लिए कहीं और से पी वाई क्यूज करने की ज़रूरत है, वो मैं आपको फर्दर अपडेट देती रहूँगी। और मैं एक और टेलीग्राम पे चैनल बना रही हूँ सिर्फ UKPSC JE aspirants के लिए, जिसमें हम और ज़्यादा डिटेल में ये सारी चीज़ें डिस्कस करते रहेंगे। आप अपने प्रॉब्लम्स वहाँ पे पोस्ट कर सकते हो, पूछ सकते हो, डिस्कस कर सकते हो। उसके अलावा जो one liner type P Y Qs हैं आई ई एस के, ये काफ़ी बार जेई के एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ए में भी कभी कभी पूछे जाते हैं। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि एक सीरीज़ लेके आऊँ वीडियोज़ की, जिसमें कि सब्जेक्ट वाइज पी वाई क्यूज जो वन लाइनर वाले ई एस के हैं वो कवर करो। तो ये सब आपको टच में रहना और फॉलो करना है। अब काफ़ी सारा करना है, ये तो हो गया, क्या नहीं करना है? क्या नहीं करना है मतलब जो आप स्किप कर सकते हो, आपको लग रहा है चीज़ें मैनेज नहीं हो रही है तो। टफ वाले न्यूमेरिकल जो भी गुप्ता एंड गुप्ता आर अगोर में आपको मुश्किल लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव हैं, बिना कैलकुलेटर के हो ही नहीं सकते सोल्व, तो ऐसे को आप स्किप कर सकते हो, क्योंकि एग्जाम में भी वो क्वेश्चंस आपने प्रैक्टिस किए हुए हैं तो भी आप नहीं कर पाओगे। असर्शन और reason type questions Gupta and Gupta में मिलेंगे आपको एंड में चैप्टर के, वो आप स्किप कर सकते हो। और हर एक सब्जेक्ट में कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं कि आपने बार बार कर लिए फिर भी आपको नहीं समझ आ रहे हैं, आप उनको नहीं याद रख पा रहे हो, तो टाइम कम पड़ रहा है, तो हर एक सब्जेक्ट में पाँच से दस ऐसे क्वेश्चंस आप आइडेंटिफाई करके उनको कट कर सकते हो अपने बुक में कि इनको करना ही नहीं है।
काफ़ी बार ऐसा होता है कि कोई टफ क्वेश्चन है, वो बार बार आपको टाइम वेस्ट होता है उसमें और फिर वो एग्जाम में हो भी नहीं पाता। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप हटा भी दो तो ऐसे क्वेश्चंस को दो चार आएंगे एग्जाम में वो टफ वाले, तो कोई ज़्यादा लॉस नहीं है, टाइम सेविंग होगी, उसमें आप दूसरे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो फोकस आपको रखना है वो रिवीजन पे रखना है। ऐसा भी हो सकता है कोई स्टूडेंट ने गुप्ता एंड गुप्ता ही करी ही, बहुत अच्छे से समझ के कर ली, सारे के सारे क्वेश्चंस उसको आते थे और उसका सिलेक्शन हो गया। ऐसा भी हो सकता है कि कोई स्टूडेंट ने Gupta and Gupta, R Agor, I S की पी वाई क्यू सब कुछ कर लिया, लेकिन किया एक ही बार और एग्जाम में फिर हो नहीं पाया, सिलेक्शन नहीं हो पाया। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके अलावा टेस्ट सीरीज। एग्जाम से एटलीस्ट वन मंथ पहले आपको टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर देनी है। आपका एग्जाम काफ़ी लेंदी है तो आप ये कर सकते हो कि एक दिन में पेपर वन का टेस्ट दे लिया, दूसरे दिन में पेपर टू का टेस्ट दे लिया। बट अभी एक ही एग्जाम में काफ़ी स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हुआ है जिन्होंने टेस्ट सीरीज को सीरियसली नहीं लिया, उनका पेपर छूट गया एग्जाम में। अब मान लिया कि आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस पेपर में छूट ही गया, आप उनको पढ़ ही नहीं पाए। हो सकता है उसमें दस बहुत ही ईजी वाले क्वेश्चंस थे, तो उतने क्वेश्चन से तो आप पिछड़ गए बाकी लोगों से। इसके अलावा जब भी आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हो, जो कैलकुलेशन है वो खुद से करने का ट्राई करें, इससे प्रैक्टिस होगी, स्पीड अच्छी होगी आपकी। तो जो मैंने टेलीग्राम पे UKPSC JE aspirants के लिए अलग से ग्रुप बनाया है, उसका लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, आप वहां जाके उसको ज्वाइन कर सकते हो। और ये सब मैंने यहाँ पर बताया है, इसके अलावा कुछ भी रिक्वायर्ड होगा तो मैं अभी और इन डेप्थ में स्टडी कर रही हूँ पेपर्स को, वो मैं कवर करवाऊंगी आपको, बट आपको टच में रहना है। तो जल्दी मैं पेपर टू की स्ट्रेटजी भी लेके आऊँगी। अपना टाइम टेबल बना के अच्छे से पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, टाइम बहुत कम बचा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the very best.